हाई मैं हूँ संजीव त्यागी क्राइम पट्रोल के और एपिसोर्ट के लिए सेट इंडिया को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं हम आज चंद्रमा और मंगल तक पहुँच चुके हैं लेकिन हमारी प्रित्वी जिसे हम मा की संग्या देते हैं उस प्रित्वी पर औरत की असमिता क्या है ये सवाल हमसे और हमारे घर से ही शुरू होता है अगर औरत के सम्मान की रक्षा उसके अपने घर में हो जाए तो समाज की चुनौतियां उसके लिए आसान हो जाती हैं पर क्या इस औरत का परिवार इसके साथ था और समाज किस हक से उसे ये अमानुए दंट दे रहा था ये घटना इस औरत से जुड़ी थी लेकिन ये कहानी एक साक्षी नाम की लड़की की भी थी साक्षी एक शहरी पूछना आपका पूछना है कर रात में बारे बाटे कुसी से पढ़ रहा था ना पर इक सवाले देन तना देर नी करते चल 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 आज़ आज़ा ज़ा है देदे हम गोल का एक सवाल भूल गया कभी-कभी फरवरी में 29 नियों होता है कभी-कभी नहीं हर चार सा एक साल में 365 की वजाए तिन्सो चाचचच दिन होते हैं, हम मैं याद है, चलो दिदी, बाए! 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 तरफ बाए! अब अब इन्या जुटा लए लाई? वह पापा, हम जोगिंग के लिए हैं का हुता ये जोगिंग होगी है? अब भालतू का पईसा कट्चा करो अरे भाया, अपना कमाई काय तो खरी दिये, अब सहर में सहर जैसा बनना पड़ेगा की नहीं खरी आँ मैं तो किसी को मुह दिखाने के लाग छोड़ी नहीं कि सहर में जाने क्या करेगी? जाओ गिंग करेंगी अरदे भाया, चटीला है? अरण भाया अरे साक्षी हाँ भावा अरे साक्षी लो, समय से खाले ना और सुनो, तुम चिंता मत करो, हम भाया भावी को समा लेंगे जाओ कितने मची तब? जादा देर नहीं लगाएंगे भावा आठ सारी आठ तक आजाएंगे अरे तब तो हम बता देंगे तुम ओवर टाइम कर रही हो नहीं भावा, माय तो उनको बोल देना कि हम काम के बाद पूजा के बड़े पाटी पर जाएंगे कहा है यह बड़े पाटी? तो पूजा हमें मायपुरी रोड पे मिलेगी और हम उसी के साथ चले जाएंगे पार्टी पे पर तुम्रे पास तो मोबाइल भी नहीं है तुमको देर हो गया तो यह लगुआ, पूजा का नंबर है अच्छा भी हम चलते ना, देर हो रह है समय से आजाना यह बड़े वाले बॉक्सिर उपर लगाओ इसको यहां जमाओ, यहमाल को यहां जमाओ यह कितना है, 32 पीस है ना गिनके रखना इसमे तोड़ा जल्दी करो छोड़ा हमें, सब क्या बत्तमीजी है आज हमको फुल एंड फाइनल करना है अब और नाखरा नहीं सेंगे तुमारा लोग, बाकी पैसे भी लोटा देंगे आज हमें आज हमें आज हमें आज हो गया इक बच्चा नहीं जनी इसको मौका दिये ना तो अपना आसिक के साथ मिलके हम को मारने के जिनी है आप समझ काहने रहे हमारा कोई अर्दिक नहीं है और तो धूंड के फोटो खीच के लाएं के तम बानूगी ना यार फूजा अंधेरा हो गया है और तुम हमें इया खडा करके रखी हो अब थोड़ा सबर करो अब अंधेरे इतना भी क्या डर रही हो कोई वूत वू थोड़े ना रहे है यापे और बता काई निर्यो हमें कहा जाना है पार्टी में वो तो हमको भी नहीं पता रवी ने बोला है कि सप्राइज है बस आता ही होगा वो हमें पिक करने के लिए फूजा ये गिफ तो हमाई तरफ से रवी को दे देना हम चलते हमें देर हो रही है अरे रुको ना बस वो आता ही होगा अबी क्या एगे या साड़े नौ बज गया भी ना तुमको साक्सी को मना कर देना चाहिए था कि किसी पार्टी में चानदी का कोई ज़रत नहीं अब तुमरे भाई आए ये रहा तो हम्रा काट कड़ा कर देंगे खा हो गया भई खाय कोजरी है उमको अरे फोने पंद आ रहा है दूसा कुछ नंबर मर्दी है वो नहीं भईया साक्सी तो हमको यही नंबर दी थी यह नंबर उसकी सहली पूजा का है जुसके पट्टे पाटी पर गई है तो दोनों बुआ बती जिन आमरे नाक पे दम कर दियो अब जाहिए जाके साक्षी को दूड़िये पूजा उनों से मायपुरी बुला है था वो लोग ना जीनन ही दोगे उनको आपको साक्षी की फ्रेंड पूजा का घर भी नहीं बन दो जहां पर साक्षी बड़े पाटी में गई था नहीं मालुक साब साक्षी ने जो पूजा का नंबर दिया था वो भी बंदे आ रहा है और साक्षी का नंबर भी नहीं लग रहा है उसके बद पूह नहीं है साब कितना ऐसे तो थो था तो कह रहे थी किसी दोस्त की बर्डे पाड़के नहीं जाना हम पूरा राद से साक्षी को इदर दर टून रहे हैं साप आप लोग कुछ की लिए जाए कुछ की लिए अरे माफ करिये गप अरे भाईया अरे भाईया फोटो काई कीचे है हेलो भाईया नहीं सर कल हमारा बर्डे नहीं था अब साक्षी तो कल अपने घर से कहके यही निकली ती कि हो तुमारे बर्डे पार्टी में जा रही है अर सर हम तो कल साक्षी से मिले ने प्रिव प्रिफ माना तुम कल साक्षी से मेलें काल से तुमरा फोन के बने है अ 좋아 consent तो हमने बनने के लिए ध형 इस सार लेके ने हाँ हमने को एम ए अफ को है सार मयो जंगल के बास च्छी के लाश मीलिए संध्र शेरी सवर्ड अपने लाश को तुब से पहले देखा हूं. सारा हम लकडी लेकर आ रहे ते हैं और अपनी रासी में लाश को देखा, सर. वारूँ, फुज़ए के बारे में सब बचचा पता करें. तो साक्षी की यूनिट से भी हमें यह पता करना होगा कि साक्षी अपने यूनिट से कभ और कहा के लेखे लिए साफ यहां के सारी कर्म्चारी लोग साम को 6 बज चले जाते हैं 200 गंटे हमimentos रहते हैं? उस अल्की का मडरत कल गात को यहां से बस थोड़ी सी दूरी बर जोप्रना रहां पर वादा डाद कुल इसी के चिखने चिलना ने कहा सुनी थी को? नहीं साफ, हमने तो कुछ नहीं सुना एंचे कोई CCTV आए ही है और नहीं साफ, यहां तो कोई CCTV नहीं है कि निया जूटा कहा सुलाई पापा जॉगिंग के लिए लिए ले ले लिए सर हमने कुल साक्षी के बादर को बताया था कि वह एक गंटा पहले चली गई थी साक्षी ने घंटा परे चुट्टी इस लिए लिए थी क्योंकि उसको किसी पाटी में जाना था आसर वो कुछ ऐसा कह एए थी कि उसके फ्रेंड का बड़े है शिफ्रेंड को लड़का अब सब इस बारे में तो हम कुछ कहनी सिप्ते है लेकिन अब ज़िए इस बारे में तो अब आज ही एक हते की चुट्टी पे गया है उसके घर में गाउ में कोई शादीवादी थी कल आपका मैंजर नेरज औ साक्षी साथ में यूनिट से निकले एग्जेक्ट चार बच के पंद्रें लेक्टर के मैं जित्तफा गया है और हमें गुमारी का शर आम फोन करके पू निरज का साक्षी के साथ की इशू था यूनिट के काम को लेके तो कुछ नहीं था हूँ बाके हम कुछ कह नहीं सकते है निरज के काओं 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 दो में अड्रस तो नहीं है उसका लेकिन हाँ यह मालू है कि वो वेर्शाली में कहीं रहता है कमाल है निरज एमपलोई है और आपके पास अपने एड्रस नीए यहां पर न गडरे सेस्अ जहां हो किराए पे रहता है इसने जो नीरज का या का पटन गयेगा यहाँ पर जाओ हो सघतम इसके मकान मालिक से निरज का ब Dashalik Dec बैस्वार्शाली फुलमी सपने थी डिटि एल्ज्ब में जो तो पूज़ा ना पिर यह कहां से है? मैं अभी अभी शॉप से लेकर रही तो फिक हो गया ये हाँ ठीक हो गया हमको तो यह उन लोह काम लगता है जिन लोगों ने हमारा जड़ खाट दिया है पूलो कभी हमको कुछ नहीं देख सकता है कभी आबाद नहीं देख सकता है पर कहां का कड़ी को कहां जोड रही है यह सब कुछ नहीं हुआ है तो पुझाओ नहीं सर हमें लड़का को कभी नहीं देखे हैं हो सकता है साक्षे का इस निरज के साथ अफेर क्या बोलना है आप हमारा बेटी यसे नहीं था लेकिन कल पुजा का बड़े भी नहीं था इसके मतलब यह है कि आपकी बेटी साक्षी आपसे जूट बोलके गई थी क्यों पुजा की बड़े पार्टी में जा रहे है नहीं हुआ मायत उनको बोल देना कि हम काम के बात पुज कुल्पी देखे कि साक्षी को फरी में कुल्पी दे रहा है देल हमारे टरब से कुल्पी प्री ही हुआ है हुआ हुग अरे उस दिन हमारा ठेला पराड जी था तो तुमने कितना माज़ थ किया था और मीरिए यह नहीं था पाईसे लेंगा। जा MATT कर रहे हमरे बदी चीज़े, देख कीच के! यह कुल्फीवाला रहता का है, कुछ जानती है इसके मरे में? नहीं साप, यह तो नहीं जानते है पर हां साप, उसके गाड़ी पर नारायन कुल्फीवाला लिखा हुआ है यही हमारे आसपास के इलाके में घुमता रहता है साप पानी इतना फुर्टी से पानी ले आई जहर मिला है इसमें हम कहें जहर देंगे आपको तो जाके मारते हुसे अब मान लेगे तू फच कह रही है पुलिस ने जल्द ही उस कुल्फी वाले के घर का पता लगा लिया लेकिन नीरज की तरह वो कुल्फी वाला नारायन भी शेहर से गायब था और पुलिस नीरज और कुल्फी वाले की तलाश में जुट गई उसकी हत्या उसी राद को ग्यारा बजे के आसपास हुई थी जिस राद से वो मिसिंटी साक्षी को डूटली टॉटर किया गया था एक्स्टरनल इंज्रिस के लावा उसके लंग्स तक डेमिस थे साक्षी का से रेप नहीं किया गया कैंग रेप यह था साक्षी की बॉड़ी पर तील लोगों के डिया ने मिले था और फिल्हाल हमारी सस्पेक्ट लिस में हैं दो लोग अगर यह दोनों इसमें इन्वाल्व है तो बाकी के लोग भी इनी से करेक्टर होगे है एक काम करो मुझाफर पुलिस को इसके अपडेट विए सार मैंने साक्षी की फ्रेंड पूजा के बारे में पता किया है पुजा का कॉलेज में रवी नाम के लड़के से फेर है उसके कॉलेज में पड़ता है और जिस दिन साक्षी का मर्डर हुआ उदिन इस रवी का ही बड़े था यह रवी है साक्षी अपनी फैमली से जूट बोलकर गई थी कि वह अपनी फ्रेंड पूजा की पसर इस रवी के बारे में भी पता किया है सर कॉलेज में यह लड़के के मडर केस में सस्पेक्ट है तरशनबाग पुलिस इसका केस देख रहे है उठा के लाज को सब्सक्राइब हमने कुछ नहीं किया हम तो उस दिन पहली बार मिलेते साख्षी से हाई रवी हापी बड़ सब्सक्राइब हमने साख्षी को भी बड़्डे पाटी पे इन्वाइट किया हम साख्षी और पूजा को मायापुरी से पिक अप करके रेस्टोरेंट लिके जाने वाले थे पर सर जब हम वहाँ पहुचे तो वहाँ सिफ पूजा थी सब पूजा बहुत घबराई हुई थी और पूजा क्या हुआ हुखए हुखए हुथी था मताया था कि साक्षी को किसी ने वहाँ से किड्नैप कर लिया पूजा चार्पिर तू ही साख्षी को किड्नैप करके ले किया था अरे रुको ना, बस वो आता ही होगा अबी क्या एग यह यह यहाँ यह ऐसा तो नहीं है कि अपने दो सभी को बचाने के लिए कानिया बना रही हूँ नहीं सर, हम सच पोल रहे है तो पहले जुट के बला था वो सर, हमारे पापा को नहीं पता था कि हमारा रवी से अफेयर है इसलिए हमको आपसे जूट बोलना पड़ा अच्छा वो गाड़ी कों सी थी, जिसमें किनाप किया गया साक्षी को नमबर याद है उसका? नमबर तो नहीं याद, लेकिन वो सिल्वर कलर की बड़ी सी गाड़ी थी पुलिस को उस एरिया के आसपास ऐसी कोई फुटेज नहीं मिली जिसमें वो कार कैप्चर हुई हो और पुलिस पूजा और रवी से जुड़े हर उस लड़के को उठाकर उसका डियने ले रही थी जिन पर उन्हें शक हो रहा था वहीं कुल्फी वाले नारायन और नीरज की तलाश भी जारी थी और इसी दोरान साक्षी की बुआ और मा ने पुलिस को एक नया बयान दिया हम काफी समय से सोच रहे थे कि आपको ये बात बता दें देखिए जेपनाची आप जो भी कहना चाहती है अब खुल के कहिए बिना जेजाग साब हम पीपला गाहों से हैं हमारे पती यहां पटना में काफी समय से मश्तूरी करते हैं और वहां गाहों में चमिदार भीसनलाल के खेती में हमारे पुरखे बंधभा मश्तूरी करती आई है और साब भीसनलाल का एक बेटा भी है यह स्टौधरी यह सासाक्षी एक ही उमर के तुन्हों एक दुस्रे को पसंद करते थे पर तो साल पहले यह बटन दबा उपस एक हो अरे हासमी लिया करा क्या रही लड़की अपना उपकार बंचे उन्हों नहीं कहीं का नहीं छोड़ा तो पर दाव चोड़के कहां जाएंगे किसम बत करेंगे हैं अलबत करेंगे हैं दो दिन का मोलत दे पहे हैं तुमको अपना बुरिया बिस तरह बांध और निकलो यहां से सरका आप हम का एसा नहीं निकाल सकते हो हमारी पुर्खों ने आपकी खेते में पसीना बाहाया है हम से जबान गळाएगा है और खा पसीना बाहा था ना तुमारा हम खून भा देंगे सब ने यह आप सहने कह रहे हो जितना गल्टी हमारे लड़की गाए उतना है आपके ल इतना हिम्मत नहीं था हम लोगों में, हम तो वहां से अपना जान बचा कर भागे, अगर रुखते तो वहां में जान से मार दो मिश्री, अब तुम्हारे पिताजी की दबित कैसी है? अब वो ठीक है दिदी इतने दिन उनके साथ रेकर तुमने उनकी सेवा भी तो की? चलो, अब मैं जल्दी से नहा लेती हूँ, तुम ये काम खतम करके खाना बना लो ठीक है दिदी साड़ी तो लाने भूल गे घर ये द appeals मोँआ की दिदी साड़ी तो म braking देए झापरी बnhान साच है जरा ouse बटने भीक है लग क्या है बटने घ्राम तुम तुम रग झार बद़ उनका चुवा हुआ हम पानी नहीं पीते और आप सोच कैसे लिए दिरुगा जी कि हमरा बेटा एक मजदूर की बेटी को मुह लगाएगा तो ठीक है ये बात आप अपने बेटे को उसी कह मुझे बोलने दीजे आमरा बेटा दिल्ली में इंजिनिरिंग का पढ़ाई करता है आज आएगा तो मिलवा देंगे आपसे दो दिन का बात दे रहा हूँ उल्वा लिजेगा ये बिशेनलाल अपने बेटे को कॉस्ट्णिंग से बचाने के लिए गयाब भी कर सकता है पता गरो उसका बेटा वाकई में दिल्ली में है या पर कहीं हो अगर जिसर्ण हलो हम तर्ज के रहे था हम गायब नी हुए थे और हमने ओफिस में गाउं का गलत पता भी नहीं बताया था वैशाली हमारा ननिहाले और मुजफरकूर हमारा पैत्रिक गाउं और हमारा फोन खो गया था हमने जानबूज के बन नहीं किया था तूस दिन यूनिट से साक्षी के साथ निखला था चार बच के बंदरा मिनट वर तो ही साक्षी को माय जंगल ले कर गया अभी बोल और अपने बढ़ दे कानी बता और तुम हमें विश कर रहे हो अफिस में तुम्हारा आधार कड़ देखा था उसमें तो आजी का बट डेट लिखा है वो तो बाबा ने अडमिशन के वक्त ऐसे ही लिखवा दिया था वैसे तो राम नमी पे जनमे थे तो राम नमी पे फिर से इसके बिना भी तो हम दोस रह सकते हैं लेकिन दोस से बात करने के लिए फोन का जरूत होता है ये लुठा कूल लेकिन हमें अगो लेगिन भी अवा हम आगे का सोच बैठे है मEh तो कुम्हारे ऑगन बेर फोन का कीमत जल जल चुका देंगे वहारे बागी पैसे भी लॉटा देलिया तो गोल जा तुने साक्षी को फोन दिया था तुने साक्षी को फोन दिया था तुने साक्षी के पास तो में कोई मोगेल फोन नहीं मिला वो फोन इस्तमाल करती थी उसका नंबर 93-248-6752 था एक वस्ति हो गया यह सॉल्व अरे वा दीदी आप तो सच्में इंटेलिजेंट हो दीदी एक काम करो आप अपने उनिट में हमको नोकरी लगवा दो और आप अपने पढ़ाई पूरे करो और हम बाबा का बोचल का कर देंगे अरे नहीं पिंटू तुम्हें तो खूब और अपने लिए हम नहीं कर पाए ना वो तुम्हें करके दिखाना ओगा मैं अपने अपने आप पैसिखने देडी के स्कुल चुझओ अचूडवा देगा पीडेल सार पासर कमा के देंगे आप देड़ी को वापस लिया इँ अगर साक्षी फोन इस्तमाल कर रहे थी तो आपको तो बताई होगा नहीं सरम ने साक्षी के गर के तलाशी भी लिए पर वहां कोई फोन नहीं मिला निरेज ने जो साक्षी का नंबर दिया है ट्रेस करो सिडिया निकालो उसका उसे गन्फर्म हो जाएगा कि साक्षी के पास कोई फोन था या नहीं सर जो नबर नीरेजने में दिया था वो साक्षी के अधर काट सी करेदा गया था मलतों साक्षी के पास फोन था जया सर कॉलिग कोड्स में हमें सिफ दो नमर मिलें है यश का और नीरच का इनके साथ साक्षी रेगुलर टच में थी यश बशनलाल का पर साक्षी यश के अभी भी टच में थी सर मैंने बता किया यश दिली में भी नहीं है अपने गाउं आया हुआ है यह से बात करने पड़े हुए इठाने इसमें साथ सर आप लोगों को गलत वहमी हुआ है हम कहें करेंगे साक्षी के साथ ऐसा कुछ सर हम तो उससे बच्पन से प्यार करते हैं लेकिन सर हमारे बापा की वज़े से उनको गाउ छोड़ कर जाना पड़ा था और सर अभी अभी चार महीने पहले हमें साक्षी का सामने से ही फोन आया था हम साक्षी बोल रहे हैं साक्षी? उस दिन के बाद हम अकसर साक्षी से फोन पर बात करने लगे थे और हम तो उससे पटना भी मिलने गए थे काई बात सर हमको लगा कि हमको हमारा बिचड़ा हुआ प्यार मिल गया लेकिन सर वो अचानक हमें इगनौर करने लगी एक काम करते हैं हम तुम्हें मिलने के लिए कली पटना आ जाते हैं नहीं अब तुम्हें मत आया करो हेलो सर राद बार अकसर उसका फोन बिजी आया करता था हमें तो पक्का लगता है कि उसकी जिंदेकी में कोई और लड़का आ गया था इस बात की चलन हो ही तुझे है कि उसकी जिंदकी में कोई दूसरा आ गया है गुसा आया तो जो तो गुसा निकालने के लिए तुने उसका रेप किया और उसके बाद मार दिया सर हम सच कह रहे हमने साक्षी के साथ कुछ भी नहीं किया सर अब तो पॉलिटिकल प्रेशर भी आ गया है एक प्रेश कौन प्रेशर अपडेट बताओ सर निरेश रवी और रवी के दोस्तों के अलावा यश का भी डिया लेकिन कोई भी गुना कूबल नहीं कर रहा है सर अधीब कैसे भी करके उस कुलफी बारे नारायन को डूबना और एक बार क्राइम सीन से भी तक साक्षी का फोन नहीं मिला है पता करो साक्षी का सीन किस आई-म्याई नंबर के फोन में इंसर्ट वाता ट्रेस करो से और क्राइम सीन के आसपास दोवारा से चानबीन करना है सर सर यश के फादर मिशनलल यश की ज़मानत करवाने आए चोड़ तो रहो में यश तेकि नजर रहेगी हमारे उसमर दरोरगा जी आप अब भी हम पर और हमरा पिठा पे बिना मतलब में शक कर रहे है और उबच्ची का गुनेगार अभी तक बाहर खुला में घूम रहा है आप हमरी बात ध्यान से सुनिए क्योंकि हम बता सकते हैं आपको कि कौन लोग है इकांट के पीछे और उसका मकसद का है कॉल डिकॉर्स देखे हैं ने थे तो अभी भी लगातार विशनलाल के साथ बात कर रहा है विशनलाल ने सब कुछ बता दिया हैं से आपको ये बता तेरे और विशनलाल के दी चल गया रहा था नहीं चल कुछ नहीं रहा था साथ हां डुमेने पहले फोन जरूर आया था पिस अलाल सा कारे रुपेश तुमरी बेटी हमरा बेटा यश का पीछा नहीं न छोड़ेगी सुरकार आप तुम कुछ करते हो कि फिर से हम कुछ करें बोले सचा की नहीं सचा के नहीं हाँ बाबा याश हम से कभी-कभी मिलने आता है आज के बाद तु ना वु यस से मिली ना तो समझ चाहन क्या करें तरे साथ भी जालान के कहने पर तु अपनी बेटी का दिल नहीं बदल पाया उसको रोख नहीं पाया जसे मिलने से तो तु अपनी बेटी को क्या बोलना है साब आप वह हमारा बेटी ही था हम सबना में भी उसके बारे में इतना बुरा नहीं सोच सकते झाल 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 सक्षी फोन धशा रहा है लेकिन इस्माए दूसरा नमर डालगया और यह नमर इमार्ची की नम पर इस्टन है यह वो ही मर्थी है जिसमे सब्से पहले लाज को जंगल में लेखाथ instagram i parlous हमार एपार लेना देना नहीं है साक्षी कापुन अच्छी दरा से चैकिया था इसकी कॉल और मैसेज हिस्ट्री में साक्षी से जोड़ा तो कोई भी कंटेंगी में था वो सकते है रिपेर के वक्त फॉन को फॉर्मेट किया गया इसका डेटा रिट्रीप करो ओगे था सब सर दो अरते आई हैं आप से मिलना चाहते हैं डरो मत मिश्री वो सब सर को बता दो जो तुमने हमें बताया है सब पतना के पास अटेरी गाउं है हम वही रहते हैं हमारे गाउं में प्रथा है और उस प्रथा की वज़े से हमारी जिंदेगी कैसी प्रथा क्या हो थारी जिंदगी में इनके साथ होता है उसका वज़े से हमको वारा पती भी अपनाना नी चाहता था पर हमारे बाबुजी हमें हमारे पती के पास बेजना चाहते थे ऐसे छोड़े देंगे मिश्री को तो कहां जाए कि बैचात इक काम की जिए पचास हजार रुपर हाथ पर रखिए हम ले जाते हैं आपकी बेटी को उनको पचास हजार देने के लिए बाबा को साहुकार से कर्जा लेना पड़ा बाबा कर्जे की किस्त चुकानी पा रहे थे तो साहुकार उने जान से बारने की धमकी देना लगा उसका किस्त चुकानी के लिए हमको कीजी के या पे चोरी करना पड़ रहा था पैसा कम होता था तो साहुकार हमारे साथ इका है यह तो बहुत कम है हम अगला बार जादा करके दे देंगे इस बार हमको जाने दो अगला बार तुम जादा दोगे तो इस बार कहा दोगी सर मिश्री ने छोरी अपनी मजबूरी के चलते की लेकिन सर असली गुनेगार बो लोग है जो इतने सालों तक इसका सोशन कर रहे थे सर हम चाहते हैं कि उनके खिलाफ आप जल से जल कारवाई करें जरूर धर अजीव हम आपके इंसानियत के जज़बी के कादर करते हैं आपने बहुत नेक काम किया मिश्री को यह लग मिश्री और वो रो कौन है जिन्हों ने तुन्हें कामने बेज़ित के मिश्री के बयान के आधार पर पुलिस ने मिश्री के पती समेथ कई लोगों को अरेस्ट किया जो मिश्री के दोशी थे लेकिन मिश्री की कहानी अब भी अधूरी थी और तभी साक्षी की कहानी का एक बड़ा सच सामने आया सर साक्षी के फोन से पुराना डेटा रिट्रिव हुआ है और उसमें कुछ फोडोज मिलें तर यह बाइट पावड़र दिखकर जैसा लग रहा है जैसे यह ड्रग्स हो अगर यह ड्रग्स है तो इस फोटोग्राफ साक्षी के मूबैल में क्या कर रहा है यह तो टॉइज है साक्षी जहां पर गाम करती थी तो ईडिस पैकिजिंग यूनित साख सड्र शर शर जा चरहा हुआ है तर हम रहां प्रुण्स का दंदा करते घाट थे थिस को पता चलिया तो तो नहीं सर हमैं तो इस हम जम झालुम नहीं। आरेस्ट कर लेंगे तो हमारे ड्रग्स के दंदेगी सारी पौल खुल जाएगी। सर लेकिन ये सारा कांट निरेज नहीं किया है सर जूड बोल रहा है शेलेंडर ये उसी की चाले उसी ने मुझे आपना फोन बन कर की कहीं गाया बोजा तरकी मैं भज जाओ और आपका सथीधा मुझ पर रहे हम सच के रहे हमने कुछी गिया मां कर सथ हमने आपको जिन पूरा कि हम पर सब करता कि हमारा उस कुल्पी याले के साथ चपकर चल जाया तर सबसे मानना चाहता था इस लड़की का ला साब को मायो जंगल में मिला था हाँ सर मायो जंगल में एक बार हमारे साथ भी बहुत गलत का मुवए था चल्विबाद के उस चोगी दान ने तुमारा रेप किया अजा दूसा कों ता उसके साथ हम सिफ मिस्री जैसी औरतों के साथ ही यह तब करते थे साथ हमारे के लाब भू न कोले अज़ कि साक्षी मूख होल सकती ती इसले बार दिया उसको तिन तीन दोगों ने मिल कर रेप कि इसका तैसा क्योंता उसका आड़ अगया उसको तून गाइप किया ना संग्षी कमेडर में तू इंवल्वड आव मानते हैं कि हमारी बीबी के साथ कुछ लेकिन हमने सटों गाइब नहीं किया और नहीं इस लड़की के साथ कुछ जिए हम सच कर आग शाटन एप किया झा मिश्री के गुनेगार पकड़ लिये गए लेकिन साक्षी के गुनेगार कौन थे ये अब भी राज बना हुआ था जहां पर तुम लोगों ने मिश्री का रेप किया महीं पर साक्षी का मडर और ग्यांग रेप हुआ है अगर ये तुम लोगों ने नहीं किया है तुम तो नो केला हुआ और कुन तोमड़ा दोस्त है साजोज जगे के बारे में जानता है अबास हाप हमारा दोस्त है बरुद हम लोग एक रोज उसके साथ डारू किये थे वहाँ बरुद काम लेगा सब वो दुल्गेस कॉंजेक्टर पर ड्राइवर है सब्सक्राइब देखो गाड़ी के पिछे बलेक एंड़ इस्ट्री का रहे है है बार निकाल कि टीकला है सब तालो काड़ी में सब आमको पता चलिया था कि साक्षी भाहाँ पर राने बाली थी साब मारने का बात नहीं बाता साब कोई प्लान ही था मडर का लेकिन साब इतना सब कुछ होने के बाद उसको जिन्दा भी तो नहीं चाहते है ऐसी भी क्या दुश्मनी थी साक्षी के साथ रुपेश हमारी कंस्ट्रक्शन साथ पक काम करता था कुछ नहीं बाद उसने अपनी पहन बीना को भी हमर रहा काम पे लगा दिया था हम उसको पसंद करने लगे हम दुर्गेश से प्यार करते हैं लेकिन कभी साक्षी तो कभी साक्षी का बाप हमरा अपना भाई उन दोनों के वज़े से हम हमीशा बरबाद हूं पहले उसाक्षी के चक्कर में अपना पती खोए और जब यहां हमको दुर्गेश से सहरा मिलने लगा तो फिर से हमरा भाई बीच में आगया उस दिन जब शाक्षी हमको बताई कि वो अपने सहिली के साथ किसी बड़े पाथी में जाने वाली है वो फूजा हमें मायापुर हमको लगा यही सही मौका है हम दुर्गेश को बता दिये कि वो मायापुरी जाने वाली है अपने भाई से बदला लेने का इससे अच्छा मोका नहीं मिल सकता था हमको ले दिये बदला हो गये तुम और दुर्गेश एक भेदभाव की भावना ने साक्षी से उसका बच्चपन उसके दोस्त यहां तक के उसका गाउं भी उससे चीन लिया शहर की चुनोतियों और गरीबी ने उस बच्ची को स्कूल छोड़ने पर मजबूर कर दिया और भाई की शिक्षा जारी रखने के लिए उसे मजदूरी करनी पड़ी साक्षी को जो महौल मिला वहां उसे कई मानसिक यातनाय छेलनी पड़ी लेकिन फिर भी वो संघर्ष करके अपने परिवार की जिंदगी बदलना चाहती थी लेकिन उसको ये दर्दना कंत क्यों मिला आखिर उस बच्ची की भूल क्या थी सिर्फ यही के उसकी मासूमियत उसे ये समझ नहीं दे पाई कि उसे किस पर कितना भरूसा करना चाहिए आज हमारे समाज को धारा जैसे लोगों की जरूरत है जो मिश्री और साक्षी जैसी महिलाओं को समाज की कुरीतियों से लड़ने का होसला देती है और उसी होसले की बदालत मिश्री की लड़ाई आज भी जारी है लेकिन अफसोस किस साक्षी हमारे बीच नहीं है अब मैं अनूप सोनी आप से विदा लेता हूँ फिर मुराकात होगी Crime Patrol सतर्क में एक और नहीं केस के साथ तब तक अपना और अपने परिवार का खयाल रखें सतर्क रहें सुरक्षित रहें और देखते रहें Crime Patrol सतर्क जैहन